हाई दिस इस मनीशा सिंग स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल पर फ्रेंट्स आई होब कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और परीक्षा की त्यारी भी वेल इनप बहुत अच्छे से चल रहे होगी तो हाजीर हो आप सभी के बीच फिर से एक और गवर्मेंट जॉब की अपडेट के साथ जो की डाइरेक्ली निकल के आ रहे है S.S.C. की तरब से C.P.O. की रिकूट्मेंट 2024 की रिगार्डिंग S.S.C. यानि की स्टाफ सेलेक्शन कमिशन के तहथ C.P.O. यानि सेंट्रल पुलिस अर्गनाइजेशन में ग्रूप B और ग्रूप C दोनों ही पोस्ट के लिए रिकूट्मेंट आउट हुई है इसमें जो भी इंडिया के आर्द सैनिक बॉल है जैसे B.S.F. C.S.F. दिल्ली पुलिस सब में आपको सब इंस्पेक्टर की पोस्ट के लिए रिकूट्मेंट रहेगी All इंडिया की विकेंसी है male female दोनों ही candidate eligible रहने वाले है तो चलिए हम लोग इस पोस्ट के बारे में complete detail वे में discussion कर लेते हैं अगर आप भी interested हो तो वीडियो को last तक जरूर watch करना तो चलिए friends अब ज़्यादा time waste नहीं करते हैं फटा फट से वीडियो स्टाट कर देते हैं Like I told you earlier कि S.S.C. में C.P.O. के ताथ new recruitment आई है कि फर्म कब से कब तक apply होगा Starting date है फर्म का 15th of Feb and last date to apply 14th March रहने वाल है So you don't have to wait for 14th of March जैसे ही 15th Feb से फर्म online होना है start होगा आप apply कर सकते हो क्योंकि बार में हो जाती है server issue तो problem face करना पर जाएगा चलिए देख लेते हैं कि officially exam का month re-announce कर दिया गया आपका जो paper 1 का exam conduct कराये जाएगा माई से लेके June 2024 में conduct कराये जाएगा मतलब कि exam हो सके तो 15 माई से start हो और June तक चले तो ऐसे ही आप मान के चली कि माई में exam है उस according आप अपनी तयारी की speed को boost करिए चलिए आप बात करने ते कि form apply करते time fee क्या लगने वाली है जेनरल OBC और EWS से 100 रूपीज लिया जाएगा form charge वही पर ACSTA female candidates इन से लिया जाएगा 0 रूपीज मतलब कोई charge इन से नहीं लिया जाएगा अब देख लेते हैं कि age की limit क्या रहने वाली है सबसे पहले तो यह जानेगे कि age कब से calculate होगा Your age will be calculated as on 1st of January 2024 minimum age 20 years and maximum 25 years age की limit रहेगी relaxation की अगर बात करी जाए तो OBC को मिलेगा 3 years का and SCST को 5 years का relaxation मिलेगा अब जो most important eligibility होती है कि educational qualification क्या होना चाहिए आईए देख लेते हैं अगर आप दिल्ली पुलिस में SI के लिए apply करना चाहते हो तो minimum आपका होना चाहिए graduation और साथ ही साथ नहीं आप driving license compulsory होता है वही पर other post के लिए simply जो भी graduate से सभी apply कर सकते है doesn't matter क्या percentage है driving license है की नहीं सभी graduate candidate के लिए यह eligible रहने वाले है तो चलिए आप बात करते हैं selection की process किनकीन stage से गुजरने के बाद आपका selection होगा आपकी selection चार stage पर dependable रहने वाली है पहले stage पर होता है आपका paper one exam online computer based exam होगा second stage पर PET and PhD मतलब physical eligibility आपका test होगा and physical standard test होगा PST में होती है आपकी physically measurement height, chest, sub-measure किया जाते है PET में बहुत सारी चीज़े होती है जैसे running, race, short put, long jump, high jump चलिए इसको अब आगे हम लोग detail में discuss करेंगे उसके बाद paper two का exam होगा वो भी आपका online computer based test होते है lastly आपका medical and DV होता है फिर आपको आपकी joining letter दे दी जाती है तो joining letter तक पहुचने से पहले हम लोग देख लेते कि paper one का क्या exam pattern रहेगा paper one में होंगे आपके 200 questions, 200 marks के लिए time will be 2 hours, 2 घंटे का paper है 200 present, 200 number के लिए हर present के लिए आपको 1 mark दिया जाएगा negative marking भी है 0.25 तो साफधानी पूर्वा का answer करिएगा अगर subject wise बात करें चार subject से आपका हापर questions रहेगा reasoning के 50 present, 50 marks के लिए general knowledge and current affairs को combine करके 50 questions, 50 marks के लिए maths के 50 questions रहेंगे 50 marks के लिए तो this is your overall paper 1 exam pattern, तो paper 1 qualify करोगे तो आपका क्या होगा physical होगा, तो आईए हम लोग पहले physical को discuss कर लेते हो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो friends, सबसे पहले PST होती है जिसमें होती है height की measurement male candidate general OBC and SC का minimum 170 cm, ST candidate male 162.5 cm females के लिए general OBC and SC का minimum 157 cm, ST के लिए minimum 154 cm height आप देख लिए समझ गया, आप क्या होगा, chest की measurement होगी only for male candidates, आपका जो है general OBC और SC के लिए 80 to 85 cm रहेगा ST candidate के लिए 77 to 82, मतलब कि 5 cm का expansion आपका यहाँ पर demand किया गया है आप आप क्या होगी आपकी physical efficiency test, पहले होगा race 100 meter की race 16 second में complete करना होगा male candidate को females को 100 meter की race 18 second में complete करना पड़ेगा उसके बाद running होगी 1.6 km in 6 and half minute मतलब सारे 6 minute में 1.6 km के आपका running male के लिए 800 meter की running 4 minute में females को complete करना होगी उसके बाद long jump होगी 3.6 meter का होगा और आपको 3 chances दिये जाएंगे male candidate के लिए 3.6 females के लिए 2.7 वही पर high jump 1.2 meter for male candidate 0.9 meter for female candidates short put only for male candidate goal of 4.5 meter करेगा और सब में आपको 3 chance दिया जाएगा जैसे मैंने आपर mention किया है तो फिर आप जब physical qualify करोगे तो paper 2 होगा तो आईए हम लोग paper 2 की exam pattern discuss कर लेते हैं देखिये friends paper 2 में सिर्फ और सिर्फ आपका एक subject रहने वाला है English language and comprehensive तो इसमें अगर जो भी cpo का exam form apply करोगे आप लोग वो उनके लिए बहुत important है कि English बहुत strong करना होगा आपको क्योंकि यहां पर 200 questions होगे 200 marks के लिए time 2 hours कर रहेगा negative marking 0.25 का तो paper 2 आपका सिर्फ और सिर्फ English पर dependable रहेगा तो इसको आप एकदम ध्यान में रख लीजेगा फिर इसको qualify करने के बाद आपका simply क्या होगा medical plus dv उसके बाद joining letter मिल जाएगे तो joining letter मिलने से पहले मैं एक बार और clear कर देती हूँ कि यह आर्द सैनिक बल और दिल्ली पुलिस SI के लिए तो आए देखते हैं department दिल्ली पुलिस बीस एस एस एफ सी आई एस एफ सी आर पी एफ आई टी बीप और एसस भी यह सभी आर्द सैनिक बल और दिल्ली पुलिस SI के लिए वेकेंसी रहेगी तो आया जाज सब इंस्पेक्टर आपको इन सब department में work करना पर सकता है रही बाद की exam center कहां रहेगा form fill करते time आपको option मिलता है three layer by city चूज करने का आप जहां चूज करोगे वही पे एसस से आपका exam conduct कराएगी उसके बाद आपको जब joining later मिलेगी तो जहां पे आपको allocate किया जाएगा all over इंडिया में अगर दिल्ली पुलिस में होता है तो दिल्ली में serve करना पड़ेगा और serve करोगे तो क्या salary मिलेगी आईए मैं clear कर देती हूँ आपकी starting salary होगी 35,400 रूपीस और उसके बाद आपकी person allowances per year की increment के बाद 1,12,400 रूपीस मतलब कि बहुत अच्छी आपके लिए opportunity है group B and C official post रहेगा sub inspector के लिए तो आप अपने तयारी की speed को boost करो previous year के set लगा उसका जो cut off है उसकी according इस साल का model paper बनाओ और कोशिस करो कि cut off से high marks आप ला पाओ exam में तभी जाके आपने यहाँ पर अपना exit अचीव कर पाओगे and I hope कि मैंने जो कुछ भी detail आपको बता है SSE CP और new recruitment के regarding आप अच्छे से इसको समझ पाए होगे कही पर भी कुछ confusion query हो comment section में पूछो वहाँ पर मैं clear कर दूँगी और अगर इसका आपको official notification वगरा चाहिए तो मैं अपने telegram channel पर post करते रहती हो तो मेरे telegram channel, facebook page and instagram तीनों का link आपको मिल जाएगा description में जाके वहाँ पर follow कर लेना और अगर वीडियो अच्छी लगी हो मेरे efforts को आप समझ पा रहे हो तो प्लीज एक वीडियो को एक like करके जाना और अपने friends के साथ share कर देना मेरे channel को subscribe करके notification bell को all पर state कर देना ताकि सारी new video सबसे पहले आप सभी तक पहुँच पाए तो मिलोंगी फिर से किसी government job के अपडेट के साथ till then stay tuned bye bye take care